नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल KCAgrawal पे। आशा करती हूँ कि आप सभी लोगों ने भी अपने रोज़ प्लांट की हार्ड प्रूनिंग ज़रूर कर दी होगी। अक्टूबर का मंथ ख़त्म हो चुका है और नवंबर स्टार्ट हो चुका है, तो अगर अभी तक आपने हार्ड प्रूनिंग नहीं की है रोज़ की, तो रोज़ प्लांट की हार्ड प्रूनिंग कर दें ताकि नवंबर के लास्ट होते होते आपके प्लांट में भर के फूल आना स्टार्ट हो जाए। अगर अच्छी फ्लावरिंग चाहते हैं रोज़ प्लांट पे तो उसकी हार्ड प्रूनिंग अब लास्ट हो गया है टाइम, तो जल्दी से कर दे। आज के इस वीडियो में मैं बताऊंगी कि हार्ड प्रूनिंग करने के बाद चार पाँच दिनों के बाद ही आपको उस प्लांट में नई ग्रोथ नज़र आने लगेगी। इस तरह की छोटी छोटी पत्तियां जब आपको दिखने लगे तो उस प्लांट पे किस तरह के फर्टिलाइज़र को यूज करना है ताकि आपका प्लांट बहुत ही ज़्यादा हेल्दी हो जाए, बिल्कुल सुपर फास्ट ग्रोथ करे और साथ में कलियां भी आए, अच्छी अच्छी कलियां आए, ढेर सारी कलियां आए, ढेर सारे ब्रांचेज आए। तो इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे कि रोज़ प्लांट पे किस तरह के फर्टिलाइज़र का हमें यूज करना है, मैं किस तरह के फर्टिलाइज़र बनाती हूँ और बनाकर डालती हूँ उसके बारे में मैं आज इस वीडियो में बताऊंगी। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लें। और ये देखिए हमने जो फर्टिलाइज़र बनाया है वो ये है, जिसमें कि क्या क्या मिलाया है वो मैं आगे के वीडियो में बताऊंगी। इसकी कितनी मात्रा लेनी है वो मैं दिखा रही हूँ। एक मुट्ठी के बराबर हमने इस गमले में डाला है। इस गमले का साइज है छः इंच। छः इंच से लेकर के दस इंच के गमले में आपको एक से डेढ़ मुट्ठी डालना है, इतना काफ़ी है। मैंने इसमें क्या क्या मिलाया है वो मैं आगे बताऊंगी और उसे देख के आप भी जानेंगे कि आपके प्लांट की ग्रोथ कितनी अच्छी हो सकती है। गुलाब का प्लांट एक हैवी फीडर प्लांट होता है, तो इसे अच्छे से फर्टिलाइज़र चाहिए। जो फर्टिलाइज़र मैं आज आपको बना के दिखा रही हूँ उस फर्टिलाइज़र का अगर आपने इस्तेमाल कर लिया तो एक महीने तक किसी भी तरह के फर्टिलाइज़र को फिर से नहीं देना है। पंद्रह दिनों के बाद एक अच्छा सा लिक्विड फर्टिलाइज़र मैं बताऊंगी जो कि आपको देना होगा। इस वीडियो के लास्ट में मैं वो भी बताऊंगी कि किस फर्टिलाइज़र का लिक्विड फर्टिलाइज़र बना के आप अपने प्लांट पे दे सकते हैं ताकि कलियां बहुत मजबूत हो जाएं और साथ में फ्लावरिंग बहुत अच्छी हो। इस तरह से हर गमले की गुराई करनी है। ये देखिए हमारे ये जो प्लांट है इसकी हमने हार्ड प्रूनिंग की थी, मात्र आठ से सात दिन हुए होंगे इसकी कटिंग की थी और इसकी लीव्स देख रहे हैं आप कितनी बड़ी बड़ी हो गई है, बहुत अच्छी ग्रोथ हुई है। बहुत सारे प्लांट पे तो हमने पूरे प्लांट पे फंगिसाइड लगाया था, मगर समय की कमी के कारण हमने इस प्लांट को पूरी तरह से फंगिसाइड से कवर नहीं किया। लेकिन जब भी आप अपने प्लांट की हार्ड प्रूनिंग करें या हल्की प्रूनिंग भी करें तो उस ब्रांच के ऊपर के टिप में कम से कम फंगिसाइड ज़रूर लगा दें। देख रहे हैं आप हर ब्रांच के ऊपर हमने फंगिसाइड लगाया है। ये प्लांट हमारा रोज़ का प्लांट काफ़ी पुराना है। इसके साथ में मॉस रोज़ ग्रो हुआ है जिसे हमने नहीं निकाला है क्योंकि ये मॉस रोज़ वाइट कलर का है और ये मुझे बहुत पसंद है, इसलिए इस मॉस रोज़ को मैंने यहीं पे छोड़ दिया है। लेकिन रोज़ प्लांट के प्लांटर में आप किसी दूसरे प्लांट को ना छोड़े तो वो ज़्यादा बेहतर है। देखिए इस तरह से इसमें भी मैंने ये फर्टिलाइज़र डाल दिया है।
और इसकी मिट्टी काफ़ी कम है। इस गमले में अभी बहुत सारा स्पेस है और इसकी रूट्स थोड़ी सी दिख रही है, तो हम इसमें ऊपर से थोड़ी सी जो हमारे गमले की मिट्टी बनाते हैं नॉर्मल मिट्टी, वो उससे हम इस फर्टिलाइज़र को कवर करेंगे। एक मुट्ठी मिट्टी हमने ऐसे सादी मिट्टी ली है। उसके बाद इस रोज़ प्लांट के प्लांटर में ऊपर से फंग जो हमने फर्टिलाइज़र डाला है उसे कवर कर दिया है। अब इस प्लांट को आपको रखना कहाँ है फर्टिलाइज़र डालने के बाद, या इसके पहले भी हमने धूप में रखा था, तो रोज़ प्लांट को पूरे दिन की धूप चाहिए। वैसे तो सर्दी की धूप वैसे ही नरम होती है, लेकिन इसे पूरे दिन की धूप मिलेगी तो इसकी ग्रोथ भी अच्छी होगी, कलियां जल्दी आएंगी। जो भी फर्टिलाइज़र आप डालेंगे वो अच्छे से वर्क करेगा। इसमें वाटरिंग का अच्छे से ख्याल रखें। जब भी मिट्टी आपकी सूखी नज़र आए तभी आप इसमें पानी डालें। ऐसा नहीं है कि आप डेली डेली इसे सुबह शाम पानी डालेंगे। जैसे कि बहुत तेज़ गर्मी हो रही थी उस समय हम इसमें वाटरिंग कर रहे थे, उस तरह से वाटरिंग नहीं करेंगे। इस फर्टिलाइज़र को यूज करने के बाद आपके प्लांट में कलियां आनी स्टार्ट हो जाएगी। आप देख रहे हैं हर ब्रांच में आपको कितने ढेर सारे ब्रांचेस दिख रहे हैं। ये जो रेड कलर के लिप्स आ रहे हैं बिल्कुल न्यू ग्रोथ है। बस आप हार्ड प्रूनिंग करेंगे, उसके चार पाँच दिनों बाद ही आपको अपने प्लांट में इस तरह की ग्रोथ नज़र आने लगेगी। जब ये ग्रोथ नज़र आने लगे तब इस फर्टिलाइज़र का यूज करें ताकि ये अपना सही से वर्क कर सके। तो इस तरह से इस फर्टिलाइज़र को आप बनाएंगे, उसके बाद अपने सारे प्लांटर में डालेंगे, धूप वाली जगह में रखेंगे, वाटरिंग का ख्याल रखेंगे, ओवर वाटरिंग नहीं करेंगे। ओवर वाटरिंग करने से भी आपका रोज़ का प्लांट ख़राब हो सकता है, रूट इसके बहुत जल्दी ख़राब हो जाते हैं। अगर आप ओवर वाटरिंग करते हैं तो रूट में फंगस लग जाएगा और रूट ये प्लांट आपका ख़राब हो जाएगा। तो वाटरिंग का अच्छे से ख्याल रखें, धूप का ख्याल रखें। फिर आप अपने रोज़ के प्लांट पे देखें किस तरह से रोज़ खिलते हैं। ये देसी वैरायटी है, ये पिंक कलर का फूल जो आपको दिख रहा है ये देसी रोज़ है। और देसी वाले जो प्लांट होते हैं ना, देसी रोज़ के प्लांट, उस पर काफ़ी ज़्यादा फ्लावर आते हैं। एक ही ब्रांच में आपको गुच्छों में कलियां नज़र आएंगी। और ये तभी संभव होगा जब आप इस तरह के फर्टिलाइज़र को यूज करें। मैंने बताया था कि आपको एक लिक्विड फर्टिलाइज़र भी बताऊंगी, तो वो भी बताती हूँ। चलिए पहले बनाते हैं फर्टिलाइज़र, जो हमने मिक्स फर्टिलाइज़र बनाया है उसे दिखाती हूँ। उसके बाद मैं बताऊंगी साथ साथ में कि पंद्रह दिनों के बाद आपको कौन से लिक्विड फर्टिलाइज़र को यूज करना है, जिससे कि कलियाँ जो आएंगी ना वो हेल्दी होंगी, ताकि फ्लावर का साइज बड़ा हो सके। अगर आपके पास रोज़ का प्लांट नहीं है तो जल्दी से जा कर के आप नर्सरी से बाय कर लें, क्योंकि पूरी सर्दी रोज़ में काफ़ी अच्छी फ्लावरिंग होती है। रोज़ की काफ़ी सारी वैरायटी आती है, देसी वैरायटी आती है, हाइब्रिड आती है, बहुत सारे शेड में आते हैं, इसके ढेर सारे कलर आते हैं, जिसका कि अगर मैंने अभी जिक्र करना स्टार्ट किया ना तो वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी। इसलिए मैं आज फर्टिलाइज़र पे नज़र रख रही हूँ और मैं आपको अभी फर्टिलाइज़र बना के दिखा रही हूँ ताकि आपके रोज़ के प्लांट पे ढेर सारे रोज़ हों, डेली डेली यानी कि रोज़ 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 देखने के लिए ज़रूर मिल जाए। इतने रोज़ खिलेंगे ना कि आपके पड़ोसी नहीं, आप खुद भी हैरान हो जाएंगे कि इतने फ्लावर खिल रहे हैं, बिल्कुल खुश हो जाएंगे। तो चलिए दिखाती हूँ मैं फर्टिलाइज़र।
और ये रहा हमारा फर्टिलाइज़र मिक्स जो मैंने तैयार किया है। ये Vermicompost है, एक किलो के लगभग में हमने Vermicompost लिया है। इसे हल्का सा ड्राई कर लिया है, यानी कि इसे छाए में हल्का सा सुखा लिया था। ये Vermicompost ले सकते हैं। अगर आपके पास गोबर की पुरानी खाद है तो वो भी ले लें, वो बहुत अच्छा वर्क करेगा। आ, मैंने लिया है यहाँ पे Vermicompost क्योंकि गोबर की खाद, सरसों की खली और नीम खली मैं बाद में यूज़ करने वाली हूँ। अभी फ़िलहाल मैं इस फर्टिलाइज़र को यूज़ कर रही हूँ तो मैं यही दिखा रही हूँ। एक किलो के बराबर Vermicompost लिया है और इसमें डाल रही हूँ मैं सबसे पहले ये रेड potash, जो कि आपके फ्लावरिंग के लिए बहुत ही ज़रूरी है potash. तो इसे मैंने एक मुट्ठी लिया है एक किलो Vermicompost में। ये काफ़ी सारे गमलों के लिए एक साथ तैयार हो जाएगा। और इसके बाद seaweed granules, ये आपके प्लांट के ओवरऑल ग्रोथ के लिए काफ़ी काम करता है। रूट से लेके टिप तक, कलियों से लेके पत्तों तक, सभी पे अच्छा वर्क करता है। इसके बाद हमने लिया है epsom salt. ये तीनों चीज़ें हमने एक मुट्ठी के बराबर लिया है। आप देख रहे हैं इन तीनों की क्वांटिटी लगभग बराबर है। epsom salt आपके प्लांट को लस ग्रीन और बिल्कुल ब्यूटीफुल शाइनी बनाएगा। और इसके बाद हमने लिया है D A P, di ammonia phosphate, जो कि आपके रूट्स पे बहुत अच्छा वर्क करेगा। तो गुलाब के रूट्स अगर मजबूत रहेंगे तो आपके प्लांट भी मजबूत होंगे और फिर जब प्लांट आपका हेल्दी होगा, रूट्स हेल्दी होंगे, तो फिर कलियां और फूल भी बहुत ढेर सारे आएंगे। इसके बाद हमने लिया है fungiside, क्योंकि रूट्स में बहुत जल्दी फंगल का अटैक होता है, जिसके कारण आपके रोज़ के प्लांट ना अक्सर ख़राब हो जाते हैं। तो रूट्स को हमेशा सेव करने के लिए हमें fungiside यूज करना पड़ता है। fungiside लगभग सभी प्लांट पे यूज करना होता है। हमारे न्यू गार्डनर अगर है तो ये fungiside ज़रूर ले लें, क्योंकि आपको बहुत काम आने वाले हैं fungiside. हमने इसमें लगभग तीन चम्मच मिलाए हैं। तीन चम्मच काफ़ी है, वैसे अगर थोड़ा कम या ज़्यादा हो जाए तो इसका कोई नुकसान नहीं होता है। मैंने इसमें तीन चम्मच fungiside मिला दिया है। अब आप बताएं, खुद ही देखें, इसमें बहुत अच्छी अच्छी फर्टिलाइज़र हमने मिलाई है तो आपके प्लांट पे कितना अच्छा वर्क करेगा। लेकिन इस फर्टिलाइज़र को यूज करने के बाद इस तरह का जो हार्ड फर्टिलाइज़र है ना, वो आप एक महीने तक बिल्कुल भी यूज नहीं करेंगे। बीच में जो यूज करना है वो मैं आपको यहाँ इन शॉर्ट बता दे रही हूँ कि गोबर की खाद और सरसों खली को आप थोड़ी सी नीम खली को मिक्स करके आप पानी में मिला दें। ये पानी में जो लिक्विड फर्टिलाइज़र बनता है ना, उस तरह से आप मिला करके अपने प्लांट पे पंद्रह दिनों के बाद उस फर्टिलाइज़र को यूज कर सकते हैं। लिक्विड फर्टिलाइज़र जो कि आपके गोबर की खाद, सरसों की खली और नीम खली मिक्स होनी चाहिए। जब मैं उस फर्टिलाइज़र को अपने प्लांट पे पंद्रह दिनों बाद यूज करूंगी तो उसकी वीडियो भी मैं आप लोगों के साथ शेयर कर दूंगी। अगर ये वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें। अगर मेरा चैनल अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि मैं फिर आने वाली हूँ नेक्स्ट वीडियो लेकर के रोज़ प्लांट की फुल केयर और अपडेट के साथ। तो तब तक के लिए thank you.